अध्यक्ष जी जिस समय पाकिस्तान ने भारत पर हमला किया था उस समय उन्होंने देश की रक्षा के लिए महत्वपूर्ण कार्य किया था इसके साथ ही मैं मंत्री महोदय को यह भी समरण दिलाना चाहता हूँ कि शायद उन्होंने इस पर ध्यान नहीं दिया कि इस बार जो राश्ट्री पुरस्कार मिले हैं उनमें रेलवे प्रशाशन को केवल दो ही प्राप्त हुए हैं जबकि मैं ऐसा मानता हूँ कि हमारी सेना के बाद अगर किसी ने युद्ध काल में सराहनी कार्य किया है तो वह रेलवे प्रशाशन और रेलवे करमचारी और अधिकारी हैं इसलिए उनके मनोबल को बनाए रखने के लिए और उनको प्रोटसाहित करने के लिए रेल मंत्री को इस बात पर भी ध्यान रखना चाहिए और इसका प्रयास करना चाहिए कि जो भी इस तरह के प्रोटसाहन मिलें उनमें रेलवे का विशेश ध्यान रखा जाए रेल मंत्री महोदै ने अपने वक्तव्य में भी रेलवे करमचारियों की प्रशंसा की है या उनको प्रोटसाहन दिलाया है लेकिन यह प्रोटसाहन शांतिकाल में भी बना रहना चाहिए रेलवे ने युद्धकाल में जो काम किया वह तो देश की रख्षा का महान उद्देश्य था लेकिन उसके बाद देश के निर्माड में या गरीबी मिटाने के लिए जो युद्ध होता है उसमें भी प्रतेक रेलवे करमचारी का मनोबल उसी तरीके से बना रहे इसके लिए भी रेल मंत्री महोदय को कुछ कदम उठाने की आवशक्ता है मैं ऐसा मानता हूँ कि वह किसी भी तरीके से करें उनका तरीका कुछ भी हो लेकिन उनको यह करना चाहिए कि जितने भी रेलवे करमचारी हैं जो भी रेलवे को मुनाफा हो उसमें वह साजिदार हो चाहे आप उनको बोनस के रूप में कुछ दें चाहे किसी और तरीके से दें लेकिन हर वर्ग के रेलवे करमचारी को मालूम होना चाहिए कि यदिवह देश के निर्माड के संबंध में ठीक तरह से काम करेगा तो उसको पुरस्कार के रूप में या वेतन के अंच के रूप में अपने वेतन के अलावा पैसा मिलेगा इसी प्रकार इस संबंध में मैं एक और सुझाओ देना चाहता हूँ स्वतंत्रता के बाद रेल प्रशासन भारत सरकार का प्रशासन हो गया लेकिन यह लोगसभा एक विशेश पुद्देश को लेकर चुनी गई है यह उस कारिक्रम का एक नमूना ही है गांधी जी ने जीवन के सभी पहलूओं पर प्रकाश डाला था धन को वे संयम से व्याय करने के हक में थे